Sushant Singh Rajput की फ़र्स्ट डेथ एनिवर्सरी पर अब एक इमोशनल पोस्ट आया है Rhea chakravarty का। वो Rhea chakravarty जो sushant singh rajput की गर्लफ्रेंड थी, Sushant की डेथ से पाँच दिन पहले उन्हें छोड़कर पूरे रिश्ते ख़त्म करके अपने घर चली गई थी। Sushant की डेथ के बाद जिस Rhea chakravarty पर Sushant के पिता ने उनकी डेथ के एक महीने बाद एक एफआईआर में उन्हें अक्यूज बनाया और बताया गया कि कैसे Rhea ने sushant singh rajput को कन्फाइन करने की कोशिश की, पैसे का इलीगल इस्तेमाल करना शुरू किया और अबेटमेंट टू सुसाइड का भी इल्ज़ाम लगाया। उसी Rhea chakravarty ने Sushant के साथ अपनी एक फ़ोटो शेयर की है और साथ में लिखा है, ऐसा कोई पल नहीं जब मैंने ये मान लिया हो कि तुम नहीं रहे। कहते हैं ना कि वक्त हर जख्म भर देता है, लेकिन मेरे लिए मेरा टाइम, मेरा सब कुछ तुम थे। मैं जानती हूँ कि तुम मेरे गार्जियन एंजल बने हुए हो, जो मुझे मून से टेलीस्कोप के साथ देख रहे हो और मुझे प्रोटेक्ट कर रहे हो। मैं हर दिन वेट करती हूँ कि कब तुम आओगे मुझे पिक करने के लिए। मैं हर तरफ तुम्हें ही ढूंढती रहती हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम मेरे साथ यहीं कहीं आसपास हो। हर दिन मैं टूटती हूँ, लेकिन फिर मुझे तुम्हारी कही हुई बातें याद आती है। तुम्हारे पास ये बेबू है और इसी बात को मैं अगले दिन तक अपने साथ ले जाती हूँ। मेरे अंदर इमोशंस की एक लहर सी दौड़ जाती है जब मुझे यह एहसास होता है कि तुम नहीं रहे। ये लिखते हुए, ये सोचते हुए मेरे दिल में बहुत दर्द हो रहा है। तुम्हारे बिना ज़िंदगी का कोई मतलब नहीं। मेरी ज़िंदगी के मायने तुम अपने साथ लेकर चले गए। तुम्हारे बिना मेरी ज़िंदगी में एक खालीपन सा हो गया है जो कभी नहीं भरा जा सकता है और तुम्हारे बिना मैं वहीं की वहीं खड़ी हूँ। मेरे प्यारे सनशाइन बॉय, मैं प्रॉमिस करती हूँ कि तुम्हें हर दिन मालपुआ दूंगी। Sushant मालपुआ बहुत खाते थे, कहते थे कि जोगेश्वरी में एक शॉप है जहाँ के मालपुए Sushant को काफ़ी पसंद थे। दुनिया की जितनी क्वांटम फिजिक्स की किताबें हैं वो सब पढ़ो, लेकिन मेरे पास आ जाओ। मेरे प्यारे दोस्त, माय मैन, माय लव, मैं तुम्हें बहुत मिस करती हूँ। बेबू एंड पुटपुट forever, infinity plus one, hashtag my whole heart. कुछ इस तरीके से Rhea chakravarty ने Sushant के लिए आज उनकी पहली डेथ एनिवर्सरी पर यह पोस्ट की है। वैसे आपको बता दें कि कुछ दिनों से Rhea chakravarty का एक और स्टेटमेंट काफ़ी वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने ड्रग्स मामले में बात कहते हुए कहा था कि sushant singh rajput को मैरिजुआना की आदत लग गई थी और वो केदारनाथ फिल्म के दौरान ही गांजा पीना सीखे थे और वहीं से उन्हें ये लत लगी थी। Sushant 18 से ऊपर थे, ऐसे में ड्रग्स लेने के लिए उन्हें ना मैं बहका सकती हूँ और ना ही उन्हें किसी की परमिशन की या किसी के समझाने की ज़रूरत थी। वो एक अडल्ट थे।